नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की ये जो सक्सेस स्टोरी है, ये भी कंट्री का नाम latvia का स्टूडेंट वीज़ा आया है बच्चे का। अभी बच्चे से इंटरेक्शन भी करेंगे, डिस्कशन भी रहेगी हमारी, इसकी जर्नी हमारे साथ कैसी रही है। तो इसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी प्रोफाइल के बारे में डिस्कस कर लें। बच्चे की एज 32 है और बीटेक की हुई है, I think so BTech में इसके 68% है और आइल्स टू टाइम्स क्लियर्ड है बच्चा। एक बार इसने 6.5 लिए है I think so एक बार इसने 7 प्लस कुछ स्कोर लिया है, वो भी मैं इससे पूछूंगा। ऐसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रोफाइल है, but due to financial weak होने के कारण बच्चे को अपने जो ड्रीम्स हैं अच्छी कंट्रीज़ में फुलफ़िल करने के लिए नहीं मिल पाए। बच्चे ने अपने लेवल पर काफ़ी एफर्ट्स किए हैं। कहता कि मैंने अपना फर्स्टली कनाडा में स्टूडेंट वीज़ा के लिए डाला था, वहाँ से मुझे यूनिवर्सिटी से स्कॉलरशिप भी मिली थी दो तीन हज़ार कैनेडियन डॉलर की। मैं ये कैनेडियन डॉलर जो दो तीन हज़ार देते हैं या पाउंड्स देते हैं, अगर यूके में जाता है या ऑस्ट्रेलिया में जाता है, वहाँ ऑस्ट्रेलियन डॉलर की जो स्कॉलरशिप दो तीन हज़ार की देते हैं, इसको मैं स्कॉलरशिप की डेफिनेशन नहीं देता हूँ। मैं बार बार बताता हूँ आपको बहुत सारी वीडियोज़ में। स्कॉलरशिप की डेफिनेशन ये है कि आपकी जो इंटायर स्टडी है टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये जो सिर्फ एक मोटिवेशन रहती है कि आपको एक स्कॉलरशिप मिला है आपको सिर्फ अट्रैक्ट करने के लिए, क्योंकि ये बड़ी बड़ी कंट्रीज़ में वो आपको अट्रैक्ट करने के लिए ऐसे ऐसे फीचर्स दे देते हैं, अदरवाइज़ इनको हम स्कॉलरशिप नहीं कहते हैं। तो वहाँ पर फ़ीस ना अरेंज होने के कारण इसने उसको ड्रॉप किया। फिर इसने अपना लक वहाँ पर आजमाया टूरिस्ट वीज़ा के लिए कनाडा का, वो रिफ्यूज़ देखने को मिली है। उसके बाद इसने अपना टूरिस्ट वीज़ा हंगरी में भी डाला, वहाँ से भी बच्चे को रिजेक्शन देखने को मिली है। अभी विदाउट पेरेंट्स बेचारे ने अपनी सारी लाइफ अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ अपना इसका पालन पोषण हुआ है और जो भी आज की डेट में जो भी इसकी जो जो भी एक्सपेंसेस लगे हैं इसकी latvia स्टडी के लिए, सारे के सारे इसने अपनी जो जॉब की है आफ्टर बीटेक वहीं से अर्न किया है। That reason अभी ये latvia के लिए जा रहा है। तो हमें संपर्क किया है इसने, इसके लिए मेरे पास नम बेस्ट से बेस्ट ऑप्शंस हैं जो ऐसी प्रोफाइल हैं। इवन ऐसी प्रोफाइल को हम जर्मनी जैसी कंट्री में फ्री स्टडीज़ में भेज सकते हैं, ऑस्ट्रिया जैसी कंट्री में भी भेज सकते हैं फ्री स्टडीज़ के लिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमें हर एक चीज़ चेक करनी पड़ती है कि आपके पास क्या आप ब्लॉक्ड अकाउंट दिखा सकते हैं या नहीं दिखा सकते। बच्चा कहता है कि मेरे लिए ब्लॉक्ड अकाउंट के पैसे नहीं हैं, चलो ऑस्ट्रिया में डालता हूँ तो ऑस्ट्रिया में हमें पंद्रह से सोलह लाख रुपया दिखाना पड़ता है, साथ में सोर्स ऑफ इनकम दिखाने पड़ते हैं, क्या वो आपके पास है? बच्चा कहता वो नहीं है। तो अभी हमें ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद ही डिसीज़न लेना पड़ता है कि अभी बच्चे को किया तो किया क्या जाए और कौन सी ऐसी कंट्री में डालें जहाँ पर इसको इमीडिएटली रिजल्ट्स मिलें। इसके लिए हर एक कंट्री के, शेंगन की हर एक कंट्री के अंदर रेड कारपेट welcome है, बट बात वही आती है कि आपकी फाइनेंशियल बैकग्राउंड कैसी है, आपकी प्रोफाइल कैसी है, उसके बाद ही सारा डिसीजन लेना पड़ता है। और दूसरा क्या है कि रिजेक्शन ऑलरेडी देखे हुए थे दो, और उसमें भी पैसा और टाइम वेस्ट किया हुआ हुआ था बच्चे ने। और बच्चा यही चाहता था कि अभी मुझे कहीं पर भी मेरा वीज़ा डाला जाए, मुझे वहाँ से रिजल्ट्स मिलें। और इसका जो आयल्स था जब हमें संपर्क किया वो भी एक्सपायर्ड था, दोबारा अभी आयल्स भी नहीं करना चाहता, कहता कि उसमें भी अभी टाइम मेरा पैसे वेस्ट होंगे। तो ये सारी चीज़ों को चेक करने के बाद और इमीडिएट रिजल्ट्स देख के कारण इस कंट्री के अंदर इसका डाला गया, जहाँ से इसने सक्सेसफुली अपना ये वीज़ा गेन किया है। बट उसमें भी बेचारे को बहुत ज़्यादा टेंशन थी, क्योंकि ये तीन या चार फ्रेंड्स थे, उनके सबके वीज़ाज आ चुके थे, वो ऑलरेडी वहाँ पर भी पहुँच चुके हैं latvia के अंदर। और इसके पास दो बार ये बेचारे के पहले भी रिफ्यूज़ल थे, किसी अनदर कंसल्टेंटों के थ्रू अप्लाई किया था, वो भी वर्ड था यार मेरा नहीं आ रहा है, मैं पहले भी रिफ्यूज़ था, अभी मेरी कहानी क्या है। तो लकीली कल इसका फिर वहाँ से पासपोर्ट डिस्पैच हो गया, हमारे पास मिला है, तो ये वीज़ा बच्चे का आ चुका है। अभी बच्चे के साथ हम डिस्कस भी करेंगे कि इसकी जर्नी कैसी रही है। Crown Immigration के पास हंड्रेड कंट्रीज़ के ऑप्शंस हैं, शेंगन की twenty seven countries on our fingers. आपकी प्रोफाइल चेक करने के बाद वी कैन सजेस्ट कि आप कौन सी कंट्री में विद स्पाउस जा सकते हैं। अगर आपको फंड्स की प्रॉब्लम है तो we are very technical about funds management for visa purpose in all of the twenty seven Schengen countries, कहाँ पर हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। इवन आप प्रीवियसली रिफ्यूज्ड हैं नंबर ऑफ टाइम्स, लेकिन आपकी प्रोफाइल अप्रोप्रिएट है, even that we can suggest कि आपका हम केस कौन सी कंट्री के अंदर डालें। आप प्रीवियसली किसी कंट्री से डिपोर्टेड हैं, ओवरस्टे रहे हैं, इवन आपका वीज़ा ऑलरेडी रिवोक्ड हो चुका है, आपकी प्रोफाइल को चेक करने के बाद हम आपको सजेस्ट कर सकते हैं कि आपका हम केस कहाँ पर डालें। हमारे चैनल के ऊपर इस टाइप की बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज़ हैं, और अगर आपने किसी भी कंट्री के ऊपर स्पेसिफिक वीडियो देखनी हो जिसके अंदर आपको फैक्ट चाहिए, अगर आपने वहाँ पर पढ़ने के लिए जाना है, अगर मैं सपोज कहूँ कि आपने साउथ कोरिया में पढ़ने के लिए जाना है तो आप स्टडी इन साउथ कोरिया साथ में Crown Immigration करके सर्च करेंगे तो आपको हमारी वीडियोस मिलेंगी, उसमें आपको एग्जैक्टली फैक्ट मिलेगा। अगर आपने साउथ कोरिया का किसी भी एजेंट्स के थ्रू वीज़ा अप्लाई करना है तो उसके बाद डिसीजन लें। इसी तरीके से हंड्रेड कंट्रीज़ हैं हमारे पास, अगर आपने किसी भी कंट्री की कोई स्पेसिफिक वीडियो देखनी है, अगर स्टडी इन नीदरलैंड, अगर नीदरलैंड में पढ़ना चाहते हैं तो स्टडी इन नीदरलैंड साथ में Crown Immigration लिखेंगे तो आपको एग्जैक्ट नीदरलैंड के फैक्ट्स एंड फिगर्स मिल जाएंगे। आपने नीदरलैंड में अपना स्टडी वीज़ा अप्लाई करने से क्या प्रिकॉशंस लेने, उसके बाद आप डिसीजन लें कि आपने अपना केस कहाँ पर अप्लाई करना है। क्योंकि जो इसने अपना टाइम वेस्ट किया बच्चे ने पहले प्रीवियस जो कंसल्टेंटों के थ्रू, अगर ये हमें उससे पहले संपर्क किया होता तो ऐसी ये जो ब्लंडर मिस्टेक इसने की थी वो नहीं होती। और इवन हमारी एक फ़ीस के ऊपर अगर इसने उन कंट्रीज़ में अप्लाई भी करना था तो हम इसको अप्लाई करने के बाद अगर वहाँ पर नेगेटिव रिजल्ट्स भी आता तो वही एक फ़ीस के अंदर हम अनदर कंट्रीज़ के भी इसको ऑप्शंस दे सकते थे। तो अभी डिसीज़न आपका है, आपने अपने कंसल्टेंट की रिसर्च कैसे करनी है। तो सबसे पहले सर मैं आपका स्वागत करता हूँ अपनी इस वीडियो के अंदर, मेरी तरफ से आपको नमस्कार है, thank you.
नमस्कार sir, thank you so much ji sir.
तो सबसे पहले सर एक ही चीज़, आपको Crown Immigration के बारे में कहाँ से पता चला?
एक्चुअली सर जब मेरी हंगरी की रिजेक्शन आई थी तो मेरे फ्रेंड के फादर ने लकीली मुझे आप क्राउन से के बारे में बताया था, तो मैं फिर फर्स्ट टाइम विज़िट किया तो गुरजीत सर ने मुझे गाइड करना शुरू किया, आपके स्टाफ ने बड़ी अच्छी तरह मुझे हैंडल किया, क्योंकि मुझे सबसे पहले मतलब कंसोल करने की ज़रूरत थी अपने आप को।
ठीक है, ठीक है,
तो उसी तरीके से फिर जैसे मुझे कंसोल किया, फिर आग मेरे को था कि मैं कोशिश करना नहीं छोड़ना चाहता किसी तरीके, मैं मतलब जाना चाहता हूँ लेकिन कोशिश करना नहीं छोड़ना चाहता, मतलब फेलियर्स तो आते रहते हैं।
वेरी गुड। हम्म, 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 हम्म।
तो वो इस चीज़ में मुझे क्राउन में बड़ा अच्छा साथ दिया और गाइड करते गए टाइम टू टाइम।
ठीक, ठीक।
मेरा मनोबल कभी गिरता भी था लेकिन फिर भी मुझे संभाला है इन्होंने, हमेशा मोटिवेट किया। Even last couple of days जब रिजल्ट लेट था, मैं बहुत ज़्यादा टेंस था, मेरा बीपी भी शूट हो रहा था, इवन मैंने कॉल्स भी किए कई बार, मैं खुद भी कुरियर डिटेक्ट करने जा रहा था, तो तब भी गुरजीत सर ने काफ़ी अच्छा फॉलो अप लिया और फाइनली जब आया मुझे गुरजीत सर ने मैसेज किया कि इट्स डन, तो थैंक गॉड और thanks to Crown. I was feeling very very lucky at that moment.
चलो एनी हो, वो तो देखो आना था। Your profile is not a ordinary profile. हाँ, वीक प्रोफाइल होती तब हम कहते हैं कि बड़े एफर्ट्स लगे हैं। तो दूसरी चीज़ ये है, <clears throat> तो आपने दो कंट्रीज़ में previously refused I think so, कौन कौन सी कंट्री से?
सर एक कनाडा एंड हंगरी।
तो आपका जो दो बारी आप टू टाइम्स रिफ्यूज्ड हैं, वो एक ही कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई किए हैं, दोनों बारी कंसल्टेंट चेंज किया आपने?
सर दोनों वाले कंसल्टेंट चीज़ किए थे।
तो आपको उन कंसल्टेंटों के साथ भी आपका एक्सपीरियंस रहा है, हमारे साथ भी एक्सपीरियंस रहा, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका ओवरऑल ये बताइए।
सर एक सबसे पहली चीज़ थी लैक ऑफ प्रोफेशनलिज्म, प्रोफेशनल बिहेवियर नहीं था, क्योंकि प्रोफेशनल बिहेवियर आता है कंटिन्यूस फॉलोअप से, और कंटिन्यूस फॉलोअप्स नाम की तो कंसल्टेंट में तो चीज़ ही नहीं है।
ओए हो, ओके, हम्म हम्म हम्म, ओहो,
मतलब ये मतलब ये चीज़ जो है क्राउन को सबसे डिफ्रेंशिएट करती है कि आपका कंटिन्यूस फॉलोअप जो है, प्रोफेशनल बिहेवियर है, अच्छी डीलिंग है और आपको पता है कि अगले स्टेप से क्या होना है, तो आप पहले से उसके लिए रेडी रहते हो। ये चीज़ मुझे अच्छी लगी सबसे पहले।
ट्रांसपेरेंसी कितनी है?
बिल्कुल ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंसी है, बिल्कुल। तो मैं आपसे आके मिला, आपने इतना अच्छा गाइड किया और आपने सब कुछ मेरे को दिखा भी दिया, और यही चीज़ मुझे, इसलिए मैंने अपने फ्रेंड्स को भी रेकमेंड किया।
हम्म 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 हम्म, ठीक ठीक ठीक। अभी वो भी आपने दे दिए केस किसी ने और भी अप्लाई करना हमारे थ्रू जब?
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल सर, अभी केस आ रहे हैं, मेरे कोलीग हैं वो भी आ रहे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
जी बिल्कुल, वो भी इसी के मेरे रिजल्ट की वेट कर रहे थे। और
तो आपका पीछे कितने का टाइम का लॉस हुआ या पैसे का लॉस हुआ होगा जो लास्ट टाइम टू थ्री टाइम्स आपने अटेम्प्ट किया था अपना टूरिस्ट वीज़ा?
सर ज़्यादा नहीं तो मेरा अ, मतलब थ्री फोर लैक्स का तो लॉस हुआ है।
सिर्फ टूरिस्ट टूरिस्ट वीज़ा में?
बिल्कुल सर।
आप ये देखिए कि टूरिस्ट वीज़ा के नाम पर दो से तीन लाख रुपए का लॉस हुआ है स्टूडेंट को। तो आप ये देखिए कि आपकी जब तक रिसर्च अच्छी नहीं है, मैं बार बार वीडियोस में ओपन बताता हूँ, हम पंद्रह हज़ार रुपये एडवांस में लेते हैं।
और बाकी हमारी फीस मैक्सिमम जब वीज़ा बच्चे का ग्रांट होता है that time we are taking, ऐसा ही था।
जी बिल्कुल सर।
तो आपने जब हमारे साथ रजिस्ट्रेशन करवाई थी तो क्या हमने आपके कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रखे हों, जहां आपको कहा हो कि ये सारे डॉक्यूमेंट हमारे पास रहेंगे, पासपोर्ट भी हमारे पास डिलीवर्ड होगा, या ऐसे कुछ कुछ ऐसी चीज़ें आपको लगी हों?
नो, नथिंग लाइक दैट.
मतलब आपने हमें स्कैन कॉपी दी थी।
जी बिल्कुल।
तो आपने जब आपकी फाइल प्रिपरेशंस करके दी थी, कोई यूनिवर्सिटी की इंटरव्यू भी हुई थी at the time of admission?
अ, जी हाँ, यूनिवर्सिटी ने इंटरव्यू लिया था, लेकिन गुरजीत सर ने मुझे ऑलरेडी इसके बारे में गाइड किया हुआ था। I was prepared.
मतलब उसके लिए हमने हेल्प हेल्प किया था।
जी हाँ, I was prepared for that.
अच्छा अच्छा, तो एक आई थिंक सो इसके लिए वीज़ा के लिए there is no any interview जब तो आपका जब वीज़ा फाइल आपने एम्बेसी के अंदर सबमिशन करवा दी, कितने टाइम के बाद आपका डिसीजन आया ये?
जी बिल्कुल। नहीं, इसके लिए कोई इंटरव्यू नहीं हुआ। सर मेरी सिक्स्थ को सबमिशन हुई थी और सेवनटीन्थ को वीज़ा जो है वो यहाँ पे है।
हाँ हाँ, सिक्स को हुई थी, सेवनटीन को वीज़ा आपका ग्रांट हो गया। कौन सी यूनिवर्सिटी थी आपकी?
जी sir, Riga technical university Latvia.
तो आपके जो फंड्स थे वो अभी आपके पेरेंट्स नहीं है, वो फंड्स किसके, आपके अपने अकाउंट्स में थे या कैसे थे?
जी सर, कुछ आपकी हेल्प ली, हाँ, जो कुछ मैंने खु- खुद से मेंशन किया जी।
अ, अच्छा अच्छा, ठीक है। ये भी देखिए फिर टेक्निकल चीज़ आ गई है फंड्स मैनेजमेंट में वी आर टेक्निकल. उसने बताया था कि मेरी ये प्रॉब्लम्स हैं, अभी मैं इन कंट्रीज़ में नहीं डाल सकता ड्यू टू मेरे पास फंड्स इतने नहीं मैनेज हो पाएंगे, क्योंकि कुछ countries they are very specific. मैं फिर बार बार बताता हूँ, अगर मैं ऑस्ट्रिया की बात बताऊँ तो दे आर सेइंग कि हमें लास्ट सिक्स मंथ की स्टेटमेंट दीजिए, आपका सोर्स ऑफ इनकम कैसे है, आपके पास फंड्स कहाँ से जनरेट हो रहे हैं, तो वहाँ पर इस टाइप की टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ सकती थी। तो फंड्स मैनेजमेंट में भी Crown Immigration बहुत टेक्निकल है। अगेन डिपेंड है कि where you are putting your application. तो इंटायरली आपका जो हमारे साथ एक्सपीरियंस रहा है इंटायर, तो वो कैसा रहा है ओवरऑल?
सर मैं बहुत डिलाइटेड हूँ कि आप मुझे क्राउन से कांटेक्ट हुआ कि मतलब मेरे फ्रेंड ने के फादर ने मुझे ये सजेस्ट किया कि आप बहुत ज़्यादा हैरस लग रहे हो, आप इनके पास जाइए, ये मेरे नोन है, काफ़ी अच्छी तरह से आपको डील करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है, ठीक
तो मतलब विद गॉड्स ग्रेस ये सब हुआ है, तो I am very thankful to that almighty कि उन्होंने मुझे क्राउन से मिलाया and finally I got this result और I am really feeling very lucky.
ठीक। तो इंटायरली कितना प्रोसेस लग गया from the date of registration जब आपने करवाई थी और लास्ट एंड ऑफ रिजल्ट्स कितना टाइम लग गया?
सर हम ये स्टार्ट किया था, हमने अगस्त से स्टार्ट किया था, लेकिन जो इनटेक्स थी वो फुल हो चुकी थी, सो फिर हमें इनटेक्स चेंज करनी पड़ी, तो फिर अब जाके जो है फरवरी में हमें फाइनल रिजल्ट मिले हैं।
दो महीने, तीन महीने, चार महीने, कितना? ठीक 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 है। हम्म हम्म। रिजल्ट तो फिर इनको थोड़ा वीज़ा के भी दर्शन करा दीजिए, हमारे व्यूवर्स को दिखा दीजिए, क्योंकि जब तक ये वीज़ा नहीं देखेंगे तब तक मोटिवेट नहीं होते।
जी बिल्कुल।
ठीक है, thank you sir, thank you very much sir.
Here is my visa.
तो ऐसे है, थैंक यू. तो अभी ऐसे है कि ये सक्सेसफुली इनका भी वीज़ा आया। अगर आपका किसी भी टाइप का टेक्निकल केस है और आप रियली कोई अच्छी कंट्रीज में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, आपकी प्रोफाइल कैसी है आप हमें शेयर करें, उसको देखने के बाद वी कैन सजेस्ट कि आपको कौन सी कंट्री में अप्लाई किया जाए जहां पर आपको मैक्सिमम वीज़ा मिलने के चांसेस हो। Crown Immigration के चैनल के ऊपर इस टाइप की बहुत सारी नंबर ऑफ सक्सेस स्टोरीज है, अगर उनको भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी उसका लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.